दोस्तों, अगर आपकी एड़ियाँ भी फट गई है और आप भी चाहते हैं सॉफ्ट स्मूथ एड़ियाँ, तो आज आपके लिए एक ऐसी अचूक रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके इस्तेमाल से आप बिल्कुल सॉफ्ट एड़ियाँ पा सकते हैं। अगर आपकी एड़ियाँ फट गई है, दरारें आ गई हैं, खून आने लगा है, तो आपकी जो ये तकलीफ़ है वो ये रेमेडी दूर कर सकता है। चलिए तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा समय नहीं लूँगी आपका। वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। इस रेमेडी को बनाना आसान है, लगाना आसान है, कोई खास मेहनत आपको नहीं लगेगी, कोई खास सामान आपको नहीं लगेगा। दोस्तों, आपको लेना है एक वाइट वाला टूथपेस्ट, कोई भी कंपनी का आपको वाइट कलर का टूथपेस्ट लेना है। एक टाइम के लिए जितना आप पेस्ट लेते हैं ना, उतना ही आपको यहाँ पर पेस्ट लेना है। उसके बाद आपको इसमें मिलाना है कुछ बूंदे नारियल के तेल की। नारियल के तेल में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कि हमारी त्वचा में समय से पहले रिंकल्स को आने नहीं देते हैं। हमारी त्वचा को बिल्कुल सॉफ्ट बनाता है, बेबी सॉफ्ट बनाता है नारियल का तेल। इस रेमेडी में ध्यान रखिए, केवल आपको व्हाइट वाला टूथपेस्ट लेना है, जेल वाला टूथपेस्ट नहीं, नहीं लेना है। टूथपेस्ट एक बहुत ही बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है और आपकी त्वचा को बिल्कुल सॉफ्ट बनाने के लिए बहुत कारगर है। अब आपको इसमें मिलाना है आधा छोटा चम्मच नींबू का रस। अब तीनों ही चीज़ों को ना अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए और हमारी जो रेमेडी है दोस्तों फिर बन करके बिल्कुल हो गई है तैयार लगाने के लिए। अब इसको लगाना कैसे है, कब लगाना है, सारी डिटेल्स बताऊंगी वीडियो के एंड में, आपको रिजल्ट भी बताऊंगी, तो एंड तक ही ज़रूर बने रहिएगा ताकि हर एक डिटेल आपको समझ में आ जाए। अब दोस्तों इस पेस्ट को ना आपको अपने एड़ियों पर लगाना है। दोस्तों क्या होता है ना कि ठंड के मौसम में हम लोग पानी कम पीते हैं और हमारे शरीर को ना हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है, तो पानी की कमी के कारण भी हमारे पैर जो है वो फटने लगते हैं। इसके अलावा जब आप कहीं पर नंगे पैर चलते हैं या फिर धूल मिट्टी में रहते हैं या फिर कहीं आप बाहर से आते हैं, तो ऐसे में अच्छे से पैर क्लीन नहीं करते हैं हम लोग, धोते नहीं हैं, तो इसकी वजह से भी एड़िया जो है वो फटने लगती है। बस अपने पूरे एड़ियों पर ना आप अच्छे से इसको लगा दीजिए। कम से कम ना सात आठ मिनट तक इसको ऐसे ही लगे रहने दीजिए अपने पैरों पर। उसके बाद आप वॉश कर लीजिए। ऐसे आप रोज़ाना करेंगे ना, आप देखेंगे एड़ियाँ आपकी जितनी भी चाहे फटी हो, दरारें हो, सारी ठीक हो जाएंगी। सात से आठ मिनट के बाद में अपने पैरों को वॉश कर लीजिए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।